हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल STAND BPSC में। आज समय फिर से लेकर आ चुका हूँ प्रैक्टिस सेट, नए प्रैक्टिस सेट के साथ आए हैं, टाइपिंग करवा लिए हैं। बहुत ही ज़बरदस्त सेशन है, आप लोग अच्छा से कीजिए दोस्त, बहुत मज़ा आएगा। आप लोग अच्छा से प्रैक्टिस देखिए, कोई भी एग्ज़ाम आप निकालना चाहते हैं उसमें प्रैक्टिस बहुत ही मज़ेदार होना चाहिए। आपका प्रैक्टिस मतलब 100% आप तैयार हो पहले से ही। प्रैक्टिस करने का मतलब है कि आपकी त्रुटियाँ कम होती है, आप आकलन कर सकते हैं कि आपकी कहाँ स्कोर में कमी आ रही है, कौन सा विषय आपका कमज़ोर है, कौन से विषय में आपकी पकड़ है। इसलिए हम लोग प्रैक्टिस सेट लगाते हैं दोस्त। और STAND BPSC हमेशा आप लोगों के लिए तत्पर रहता है। स्पेशल आप लोग प्यार देते हैं और मैं आप लोगों के लिए खड़ा रहता हूं। ओके, तो यही सब मिलकर करेंगे दोस्त। चलिए देखिए, पहला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है, बताइए क्या राइट आंसर होगा? तो बताइए क्या राइट आंसर होना चाहिए। राइट आंसर हो जाएगा आपका प्राथमिक। ओके, प्राथमिक है डी नंबर में। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है आपका, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है? इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण नहीं है, बताइए क्या राइट आंसर होगा? क्या राइट आंसर होगा बताइए। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका शुभंकर, इसमें से ऑप्शन में बी नंबर में शुभ शुभंकर है। ओके, अगला प्रश्न देखिए, इनमें से कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है, बताइए कौन सा शब्द संज्ञा से बना हुआ विशेषण है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका कुलीन, कुलीन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, इनमें से इनमें से आग कौन सा शब्द है? इनमें से आग कौन सा शब्द है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका तद्भव। ओके, तद्भव है, देखिए दिया है बी नंबर में। अगला प्रश्न, रसभारा में कौन सा तत्पुरुष समास है? रसभारा में कौन सा तत्पुरुष समास है? क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका करण तत्पुरुष, करण तत्पुरुष है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है आपका, उत्पत्ति की दृष्टि से शब्दों के कितने भेद होते हैं? उत्पत्ति के दृष्टि से शब्दों के कितने भेद होते हैं? राइट आंसर हो जाएगा आपका चार। ओके, चार हो जाएगा। ये रिपीटेड प्रश्न है दोस्तों, हम लोग करते हैं 350 के बाद का। ओके, क्योंकि 350 तक हम लोगों ने देख चुके हैं, वो रिवीजन के तौर पे थोड़ा सा हम करवा दिए। ओके, चलिए यहाँ से इम्पोर्टेंट है, चलिए बताइए लोग। प्रश्न है आपका कि क्या प्रश्न है? अधजल गगरी छलकत जाए, इसका मतलब क्या है? अधजल गगरी छलकत जाए का मतलब क्या होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा अच्छे व्यक्ति दिखा, अच्छे व्यक्ति दिखावा नहीं करते। ओके, सी नंबर में राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, अगला है इसमें उत्कर्ष का विलोम क्या होगा? उत्कर्ष का विलोम क्या होगा बताइए। तो उत्कर्ष का विलोम हो जाएगा आपका राइट आंसर, इसमें से अपकर्ष हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है अध्यापक का बहुवचन इसमें से क्या होगा? अध्यापक का बहुवचन इसमें से क्या होगा? तो राइट आंसर देख लेते हैं, अध्याप क्या हो जाएगा? अध्यापकों, अध्यापकों बी नंबर में दिया है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है निम्न में से कौन सही लिखा हुआ है? निम्न में से कौन सही लिखा हुआ है? यहाँ से तीन, तीन अंक, तीन नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे, शुद्ध वर्तनी वाला शब्द। ओके, ध्यान दे देंगे आप। राइट आंसर हो जाएगा अनादृत, अनादृत आपका ये नंबर में लिखा है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है पवन का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पवन का पर्यायवाची शब्द नहीं है, इसमें से कौन नहीं है? क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा अनल, अनल हो जाएगा। अगला प्रश्न, थोड़ी देर में नष्ट हो जाने वाले को संक्षेप में क्या कहेंगे? थोड़ी देर में नष्ट हो जाने वाले को संक्षेप में क्या कहेंगे? थोड़ी देर में नष्ट हो जाने वाले को संक्षेप में क्या कहेंगे? तो राइट आंसर हो जाएगा क्षण भंगुर, क्षण भंगुर ए नंबर में सही है। अगला प्रश्न, निम्न में भाववाचक संज्ञा है। निम्न में भाववाचक संज्ञा कौन है? कौन होगा? राइट आंसर हो जाएगा आवश्यकता, आवश्यकता हो जाएगा, सी नंबर में सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न है आग का पर्यायवाची क्या होगा? आग का पर्यायवाची क्या होगा बताइए, क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा अनल, अनल दिया है सी नंबर में। अगला प्रश्न देखिए, सार्थक का विलोम क्या होगा? सार्थक का विलोम क्या होगा? तो सार्थक का विलोम हो जाएगा आपका निरर्थक, सी नंबर में दिया है। अगला प्रश्न, दुविधा में दोनों गए माया मिली न राम लोकगीत का अर्थ क्या है? दुविधा में दोनों गए माया मिली न राम लोकगीत का मतलब क्या है इसमें बताइए, क्या राइट आंसर होगा? पढ़ लीजिए। राइट आंसर हो जाएगा आपका अनिश्चय की स्थिति में व्यक्ति दोनों ओर से हानि उठाता है। अनिश्चय की स्थिति में व्यक्ति दोनों ओर से हानि उठाता है, जाहिर सी बात है, निश्चित नहीं करेंगे, टारगेट फिक्स नहीं है। क्या राइट आंसर होगा इसमें? अपराध, पाप। अपराध का अर्थ है कानून की निगाह में दुष्कृत किंतु पाप असहाय है। क्या मतलब होगा बताइए।
राइट आंसर हो जाएगा धार्मिक एवं ईश्वरीय नियमों के दृष्टि में की गई दुष्कृति। सी नंबर में ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा शब्द अनुपसर्ग के मेल से नहीं बना है? कौन सा शब्द अनुपसर्ग के मेल से नहीं बना है? कौन सा शब्द इसमें से नहीं बना है दोस्तों? क्या राइट आंसर होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा अनूठा। सी नंबर में सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में सही वर्तनी की दृष्टि से कौन शुद्ध है? शुद्ध वर्तनी वाला कौन है इसमें बताइए। राइट आंसर हो जाएगा अनुगृहित। अनुगृहित आपका लिखा हुआ है बी नंबर में सही। अगला प्रश्न देखिए, अ उपसर्ग से बना शब्द इसमें से कौन है? अ उपसर्ग से बना शब्द इसमें से कौन है? क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका अचेत, ए नंबर में सही है। अगला प्रश्न देखिए, उदार का विलोम है। उदार का विलोम क्या होगा? तो उदार का विलोम अनुदार हो जाएगा, बी राइट आंसर। अगला प्रश्न, सांसारिक वस्तुओं के प्रति आकर्षण क्या कहलाता है? सांसारिक वस्तुओं के प्रति आकर्षण क्या कहलाता है? राइट आंसर आसक्ति हो जाएगा, ए में दिया हुआ है सही। अगला प्रश्न, जो धन को व्यर्थ खर्च करता है उसे क्या कहते हैं? जो धन को व्यर्थ खर्च करता हो उसे क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा अपव्ययी। क्या कहेंगे? अपव्ययी। देख लीजिए ऑप्शन में डी नंबर में सही है। अगला प्रश्न, निम्न में कौन शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है? शुद्ध कौन लिखा हुआ है? तो ए नंबर में आपका सही लिखा हुआ है। अगला प्रश्न, खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे इसका मतलब क्या है? खिसियानी बिल्ली खंभा नोचे इसका मतलब क्या है? राइट आंसर हो जाएगा अपनी श्रम छिपाने के लिए व्यर्थ झुझलाना। अपनी श्रम छिपाने के लिए व्यर्थ झुझलाना, राइट आंसर। कहाँ दिया है? तो बी नंबर में राइट आंसर दिया है। अगला प्रश्न, सत्कार का विलोम क्या होगा? तो राइट आंसर तिरस्कार हो जाएगा। अगला प्रश्न, प्रत्यय के योग से बना शब्द कौन सा है? ऑप्शन है नियम, अपमान, सजीव, मालिन। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर मालिन हो जाएगा, डी नंबर का राइट आंसर। अगला प्रश्न, एक तो चोरी और ऊपर से सीना जोरी, कहने का मतलब क्या है बताइए।
राइट आंसर हो जाएगा अपराधी होकर उल्टे अकड़ दिखाना। राइट आंसर बी में दिया हुआ है। अगला प्रश्न, अप उपसर्ग से बनने वाला शब्द कौन है इसमें? अपमान, अपव्यय, अपकृति, सभी। कौन होगा? राइट आंसर हो जाएगा सभी। अगला प्रश्न, अलग होने के अर्थ में किस कारक का प्रयोग किया जाता है? अलग होने के अर्थ में किस कारक का प्रयोग किया जाता है? राइट आंसर अपादान। बी नंबर में सही लिखा है। अगला प्रश्न, वह अपने भाग्य को सराहता रहा, वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? संप्रदान का हुआ है या अपादान का हुआ है या संबंध का हुआ है या कर्म कारक का हुआ है? किसका हुआ है? राइट आंसर हो जाएगा कर्म कारक का। अगला प्रश्न, गीता हाथ से मारती है में कौन सा कारक है? कर्ता होगा या अपादान होगा या अधिकरण होगा या करण होगा? राइट आंसर करण होगा। अगला प्रश्न, वे उत्तम संस्कारों से हमें दृढ़ करेंगे, वाक्य में किस कारक का प्रयोग हुआ है? किस कारक का प्रयोग हुआ है? तो राइट आंसर हो जाएगा करण कारक का। करण कारक ए ऑप्शन में दिया है सही। अगला प्रश्न, निम्नलिखित वाक्यों में से किसमें पूरक का प्रयोग हुआ है? किसमें पूरक का प्रयोग हुआ है बताइए। राइट आंसर हो जाएगा भगत सिंह भारत माता के सच्चे सपूत थे। भगत सिंह भारत माता के सच्चे सपूत थे, ये प्रयोग हुआ है पूरक के रूप में। अगला प्रश्न, पार्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है। पार्वती का पर्यायवाची शब्द नहीं है, इसमें से कौन नहीं है? तो उमा नहीं है, उमा नहीं है, अबला कांता रमणी, ये पार्वती का पर्यायवाची है। अगला प्रश्न, मान शब्द में कौन सा उपसर्ग जोड़ने पर उसका अर्थ घमंड हो जाएगा? किसका? राइट आंसर हो जाएगा अभी, अभी हो जाएगा। अगला प्रश्न, अभिमान या गौरव, ये दोनों एक दूसरे के बराबर है। अभिमान का आशय घमंड से होता है। अपने को वास्तविकता से अधिक समझना वही गर्व का अर्थ है। क्या राइट आंसर होगा? राइट आंसर हो जाएगा रूप, वैभव, ज्ञानादि से उत्पन्न श्रेष्ठता का भाव। राइट आंसर ए में सही दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अभी उपसर्ग से बनने वाला शब्द क्या हो जाएगा? तो इसमें सभी हो जाएंगे। अगला प्रश्न, अभी उपसर्ग से बनने वाला शब्द कौन सा है जिसका अर्थ सम्मुख होता है?
कौन सा होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा अभिमुख। अभिमुख दीजिए कहाँ दिया है? तो डी नंबर में सही दिया है। अगला प्रश्न देखिए, आदि आदि शब्द युग्म का मतलब क्या है? आदि आदि शब्द का युग्म का मतलब क्या है? तो राइट आंसर हो जाएगा आरंभ अभ्यस्त। आरंभ अभ्यस्त ए नंबर में सही दिया हुआ है। आज का हमारा हिंदी का आखिरी प्रश्न, इसके बाद हम इंग्लिश मैथ करेंगे। अगला प्रश्न, कौन सा शब्द स्वर संधि का है? कौन सा शब्द स्वर संधि का है? तो राइट आंसर हो जाएगा आपका अभ्यागत। अभ्यागत स्वर संधि का है। ओके, चलिए अब हम लोग इंग्लिश की तरफ बढ़ते हैं। देखिए प्रश्न है आपके सामने कि select the word which means the same as the group of word और a given, anything that cannot be avoided, anything that cannot be avoided, क्या राइट आंसर होगा? देखिए जिसे टाला ना जा सके उसे क्या बोलते हैं बताइए, यही बता रहा है, जिसे टाला ना जा सके उसे इनएविटेबल बोलते हैं, इनएविटेबल जिसे टाला ना जा सके। तो ऑप्शन में देखिए कहाँ दिया हुआ है, सी नंबर में। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न है select the antonym of the given word mundane. Mundane दिया है, ओके, मंडेन का विलोम क्या होगा? पहले तो आपको पता होना चाहिए मंडेन मीन्स क्या होता है, जान लीजिए संसारिक या साधारण बोल सकते हैं मंडेन का मतलब, आप आसानी से पकड़ सकते हैं इसका विलोम यानी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, ए नंबर में दिया है। अगला प्रश्न देखिए, इसमें आपको क्या बताना है, select the word which means the same as the group of word given, an imaginary ideal society free of poverty and suffering. क्या कहने का मतलब है? यानी आदर्श एक ऐसा राज जहाँ पर आदर्शवादी लोग हो, ऐसा राज जहाँ पर सभी लोग एकता अखंडता सबका समान हो, उससे बोलते हैं। इंग्लिश में क्या बोलेंगे इसे? इंग्लिश में ऑप्शन आपके सामने है, बताइए। यानी राइट आंसर हो जाएगा यूटोपियन बोलते हैं, यूटोपियन, डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, साइनोनेम बताना है। गैलेंट, गैलेंट का साइनोनेम क्या होगा? गैलेंट का साइनोनेम क्या होगा? तो गैलेंट का साइनोनेम हो जाएगा आपका, बताइए, हिंट दे देते हैं, गैलेंट मीन्स वीर या साहसी या श्रेष्ठ को बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गैलेंट मीन्स वीर, साहसी या श्रेष्ठ को बोलते हैं। तो राइट आंसर यानी साहसी, करेजस को बोलेंगे, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है साइनोनेम बताना है इराडिकेट, एराडिकेट, एराडिकेट का सिनोनिम क्या होगा? देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि एराडिकेट मीन्स क्या होता है। एराडिकेट मीन्स होता है उन्मूलन करना। क्या करना? उन्मूलन करना यानी हटा देना हमेशा के लिए, उखाड़ फेंकना, नाश करना, ऐसे बोल सकते हैं। अब आप आसानी से पकड़ सकते हैं, यानी एबॉलिश, एबॉलिश यानी उन्मूलन करना होता है। तो राइट आंसर देखिए दिया हुआ है एबॉलिश। अगला प्रश्न देखिए, अगला है select the most appropriate word to fill in the blank. Every good work is the result of cooperation and best wishes of dash people. Option आपके सामने है, बताइए क्या राइट आंसर होगा। इसमें बोल रहा है खाली स्थान पर क्या होगा, यानी जो भाई प्रत्येक बोल रहा है कि काम करने वाले जो पीपल होंगे अच्छा करेंगे, सहयोग मिलेगा, अच्छा काम करेंगे तो कोई भी आपको बधाई देगा, यानी सेवरल का प्रयोग करेंगे, ऑप्शन में से परफेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, थोड़ा बड़ा कर देते हैं, आप देख लीजिए। ओके चलिए बताइए, select the option that means the same as the given item. To hit the road, to hit the road का मतलब क्या है? टू हिट द रोड कहने का मतलब है यात्रा शुरू करना। टू हिट द रोड मतलब यात्रा शुरू करना। अब बता सकते हैं, पकड़ सकते हैं या बोल सकते हैं बिगिनिंग वंस जर्नी। दिया है बी नंबर में राइट आंसर। अगला प्रश्न, अगला है select the most appropriate option to fill in the blank. Select the most appropriate option to fill in the blank, क्या राइट आंसर होगा? Select the most appropriate option to fill in the blank, क्या राइट आंसर होगा? Select the most appropriate option to fill in the blank. दिया है honesty dash to being trustworthy and gaining person recognition. खाली स्थान के जगह आपको भरना है, यानी रेफर्स बोल सकते हैं। ऑनेस्टी कोई खरीद नहीं सकता है, राइट आंसर भी हो जाएगा, लेकिन आज के ज़माने में पैसे के तौर पर लोग बिक जाते हैं। अगला प्रश्न, select the correctly spelled word. कौन करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है इसमें? कौन करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है? तो रिसिप्ट जो है ये नंबर में ये करेक्टली स्पेल्ड वर्ड है। आगे का प्रश्न देखिए, आगे है select the option that means the same as the given item. To have a blast, to have a blast, to have a blast बताइए, कहने का मतलब है अच्छा समय बिताना। कोई आपको आपके साथ अच्छा से बात करने लगता है तो आप उसके साथ अच्छा से समय बिताने लगते हैं, आपके प्रति उसकी फीलिंग अच्छी हो जाती है। To have a good blast बोलेंगे दूसरे फॉर्म में, यानी to have a good time बोल सकते हैं, ऑप्शन में दिया हुआ है।
अगला प्रश्न देखिए, अगला है select the antonym of the given word liberal. Select the antonym of the given word liberal दिया है। ओके, लिबरल, लिबरल कहने का मतलब है उदार या जो दानशील होता है उसको बोलते हैं। लेकिन यहाँ पर विलोम पूछा है, एंटोनिम मीन्स क्या होता है? विलोम। क्या राइट आंसर होगा? यानी आप पकड़ लिए होंगे क्या राइट आंसर होगा, यानी इस क्या दिया है, इस देखिए स्टिंगी दिया है, राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन है? करेक्टली स्पेल्ड वर्ड कौन है? जिनको इसमें तो दिक्कत नहीं होना चाहिए, स्पेलिंग वाला है। ओके, हेट्रोजीनियस देखिए ये नंबर में सही है, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड। अगला प्रश्न देखिए, अगला है select the option that means the same as the given item. Bark of the wrong tree, bark of the wrong tree, क्या राइट आंसर होगा? थोड़ा ऊपर कर देते हैं। Bark of the wrong tree, बताइए क्या राइट आंसर होगा? Bark of the wrong tree यानी खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे बोलते हैं ना, bark of the wrong tree. A quick brown fox jumps over the lazy dog which was very fast asleep बोलते हैं आप लोग। इसको दूसरे फॉर्म में आप बोल सकते हैं to be wrong about the reason for a way of doing something, to be wrong about the reason for a for बोल सकते हैं। देखिए सिंपल भाषा में बोले to be wrong about the reason for इतना बोल दीजिए सही हो जाएगा, या वे ऑफ डूइंग समथिंग इतना ही बोलेंगे चलेगा। तो ऐसा देखिए दो दो दे दिया है डी नंबर में। अगला प्रश्न देखिए, अगला है select the word which means the same as the group of word concerning appreciation of art. कहने का मतलब है कला प्रेमी। आप आज देखे होंगे आ, सोशल मीडिया का ज़माना है, आपको सामने खड़ा करा दिया जाएगा, व्यक्ति देखकर आपको आपका चित्र बना सकता है। ओके, तो राइट आंसर बताइए, कला प्रेमी यानी एस्थेटिक बोलते हैं, बी नंबर में दिया है। अगला प्रश्न देखिए, इंग्लिश का आखिरी प्रश्न, select the most appropriate word fill in the blank. A software tool use to read electronic document is known as dash. क्या कहलाता है, क्या बोलते हैं उसको आप लोग? यानी जो ब्राउजर के रूप में काम करता है, तो देखिए ऑप्शन में दिया हुआ है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, मैथ कर लेते हैं। चूँकि दिया है, क्या दिया है, सबसे छोटी संख्या कौन सी है जिसे 12, 15 और 18 से विभाजित करने पर प्रत्येक मामले में 7 शेष बचे। 7 शेष बचे, बताइए क्या राइट आंसर होगा। आप लोग भी सॉल्व कीजिए, जिनको पता है वो बना सकते हैं, जिनको नहीं आता है वो मेरे साथ बने रहेंगे। देखिए इस तरह के सवाल में 12, 15, 18 का क्या करेंगे, एलसीएम निकाल लीजिए। एलसीएम निकालेंगे तो आपका क्या आएगा, 180 आएगा। निकाल कर देख लीजिए, ओके 180 आएगा।
आगे क्या करना है, चूँकि बोल रहे हैं शेषफल सात आना चाहिए, तो शेषफल सात आने के लिए यानी हम 180 में सात जोड़ेंगे तभी ना हमारा आएगा, तो एक सौ सतासी हो जाएगा। तो राइट आंसर देखिए यही हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, सरलीकृत कीजिए इसको कैसे करेंगे, यानी दिया है तो आपको आना चाहिए यार, का का मतलब गुना होता है। सॉल्व कीजिए, क्या राइट आंसर हो रहा है, समय दे रहे हैं आपको, सॉल्व कीजिए, बनाइए लो क्या होगा। का का मतलब गुना होता है अठारह प्लस तीन बाई टू गुने बारह माइनस चार, अट्ठाईस माइनस तीन बटा दो, का का मतलब गुना। कीजिए सॉल्व, कितना आंसर आ रहा है, राइट आंसर आएगा टू आएगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पाँच सौ चौवालीस रुपये को ए बी सी के बीच इस प्रकार बांटा जाता है, तीन अनुपात पाँच अनुपात आठ के अनुपात में विभाजित किया जाना है, तो सी को बी से कितना अधिक मिलेगा, कितना मिलेगा, सॉल्व कीजिए। देखिए मैंने पहले बताया था, ये तीनों एक साथ कार्य करे और उसमें से एक का देगा तो उसके लिए ट्रिक होता है, ए बी सी दिया हुआ है तो सी माइनस बी और बटा क्या हो जाएगा ए प्लस बी, तीनों का एक साथ निकाल लीजिए और वैल्यू पुट कर दीजिए। कितना बोल रहा है तीनों का एक साथ का है तो पाँच सौ चौवालीस, अब वैल्यू पुट कर दीजिए, देखिए कितना आंसर आ रहा है। पेन कॉपी चलाइए लोग, जो लोग लाइव नहीं जुड़ पाते हैं वो बाद में देखकर कमेंट जरूर कीजिए। आप लोग सुझाव नहीं देते हैं यार, वीडियो बहुत लोग देखता है लेकिन कमेंट नहीं कर पाते हैं लोग, लाइक नहीं करते हैं आप लोग, ये गलत बात है। चलिए बताइए क्या राइट आंसर होगा। राइट आंसर हो जाएगा इसमें से 102 जब आगे सॉल्व करेंगे तो। अगला प्रश्न देखिए, अगला है एक वेंडर ने एक रुपये में दस टॉफ़ी की दर से टॉफ़ियाँ खरीदी, उसे 25% लाभ हासिल करने के लिए एक रुपये में कितने टॉफ़ियाँ बेचनी चाहिए, सॉल्व कीजिए। जिनको लगता है वो मुझसे पहले बना सकते हैं वो बनाइए, और जिनको लगता है कि नहीं तो हम उन बना देंगे। ओके, बताइए क्या राइट आंसर होगा। देखिए चूँकि बोल रहा है एक टॉफ़ी का कीमत कितना, दस टॉफ़ी के दर से, यानी एक बटा दस हो जाएगा। लाभ कितना इस पर, यानी पच्चीस परसेंट बोल रहा है। तो आपको भी पता है एक टॉफ़ी का विक्रय मूल्य कैसे निकालेंगे, एक बटा दस गुने कितना, पच्चीस परसेंट लाभ यानी एक सौ पच्चीस बटा सौ लिख सकते हैं क्या आप। सॉल्व कीजिए तो कितना आ रहा है मान, सॉल्व कीजिए, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस और पच्चीस चौका सौ है चार, तो ये हो जाएगा दो और ये हो जाएगा पाँच।
तो काटेंगे तो कितना आ जाएगा? एक बटा आठ, एक बटा आठ आएगा। यानी कहने का मतलब है कि ये हो गया क्या आपका, इस पर क्रय मूल्य हो गया। ओके, तो आठ टोपियों को बेचा जाएगा तो उसको कितना पच्चीस परसेंट लाभ होगा। तो देखिए आठ राइट आंसर दिया है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है एक आदमी दस किलोमीटर प्रति घंटे की गति से अपने ऑफिस जाता है और पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे की गति से लौटता है। यदि वह कुल छः घंटे का समय लेता है तो निवास और ऑफिस के बीच की दूरी कितनी होगी? कितनी होगी दोस्त? अभी जो मैंने ट्रिक बताया बिल्कुल उसी के सहायता से बनेगा, कुछ है नहीं इसमें। चूँकि एक देख लीजिए दस दिया है, पंद्रह दिया है और छः दिया है। दस किलोमीटर प्रति घंटा और पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, और बोल रहा है वह कुल छः घंटे का समय लेता है। तो आप पकड़ लीजिए निवास और ऑफिस के बीच कितना होगा। एक आदमी देखिए, एक आदमी दस गति से अपने ऑफिस जाता है और पंद्रह किलोमीटर प्रति लौटता है। ओके, दस किलोमीटर की रफ्तार से जाता है और पंद्रह के रफ्तार से वापस लौटता है, यानी पाँच बढ़ रहा है। ओके, कुल छः घंटे का समय लेता है। कितने का समय लेता है? छः घंटे का। तो औसत चाल आप कैसे निकालेंगे? दो गुने दस गुने पंद्रह, आपको पता है ना जी, टू एक्स वाई बटा क्या होता है, एक्स प्लस वाई ट्रिक बताया है ना जी। सॉल्व कीजिए तो कितना मान आ रहा है, इस पर निकालिए लोग, मान आ जाएगा आपका बारह किलोमीटर प्रति घंटा आ गया। ये क्या चाल आ गया, चाल आ गया बारह। प्रश्न में क्या पूछा है? निवास और ऑफिस के बीच का दूरी। तो आपको पता है दूरी बराबर क्या होता है दोस्तों, चाल गुने समय, बारह गुने छः बहत्तर हो जाएगा। तो ऑप्शन में, ऑप्शन में आपका बहत्तर किलोमीटर नहीं दिया है। ओके, आगे पढ़ते हैं, बोल रहे तो निवास और ऑफिस के बीच की दूरी पूछ रहा है। ओके, तो निवास से ऑफिस की दूरी आपको पता है, आने जाना यानी एक बार आ रहा है तो एक बार जा रहा है, यानी टू हुआ, यानी बहत्तर बटा दो यानी छत्तीस। तो राइट आंसर देखिए छत्तीस किलोमीटर दिया हुआ है। अगला प्रश्न देखिए, अगला है एक तार एक वर्ग के आकार में मोड़ा जाता है जिसका 121 सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल है। यदि तार को एक वृत्त के रूप में मोड़ा जाए तो वृत्त की त्रिज्या क्या होगी? बनाइए लोग।
आपको पता है वर्ग की भुजा क्या होता है? रूट अंडर क्षेत्रफल। ओके, रूट अंडर क्षेत्रफल होता है। 121 दिया है 121 का स्क्वायर कीजिए, क्या हो जाएगा दोस्तों? 121 का स्क्वायर, इसका वर्गमूल क्या होगा? हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं ना, ग्यारह गुने ग्यारह, इसके बदले ग्यारह लिखेंगे। इतना लिखेंगे आप लोग, बोलेंगे बिल्कुल। वर्ग का परिमाप क्या होता है? चार गुने भुजा, यानी फोर ए, ए का मान ग्यारह आ गया, चार गुने ग्यारह यानी चौवालीस। राइट आंसर चौवालीस आ गया सेंटीमीटर। ये चौवालीस सेंटीमीटर आपका क्या आ गया? वर्ग की भुजा आंसर आ गया। ओके, अब प्रश्न से देखिए, बोल रहे हैं मोड़ा जाता है वृत्त के रूप में, चूंकि इसको मोड़ा जाता है तो वृत्त के रूप में, जब इसे मोड़ा जाएगा तो ये ऊपर वाला सब क्या होगा? परिधि होगा, परिधि होगा ना दोस्त। अब परिधि, वृत्त का परिधि क्या होता है? बोलेंगे टू पाई आर. आपको पता है टू गुने पाई का मान बाईस बटा सात, आर का मान आपको पता है, आर का मान सॉरी पता नहीं है, और ये वृत्त का फॉर्म निकाला जाता है जो वर्ग है तो चौवालीस के बराबर हो जाएगा। अब देखिए कितना आ रहा है, यानी बाईस दूना बाईस दूना चौवालीस और दो से दो कट गया, यानी आर का मान आपका सात आ जाएगा, तो राइट आंसर सात हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला है ए अपने वेतन का अस्सी परसेंट और बी अपने वेतन का पचहत्तर परसेंट खर्च करता है, लेकिन दोनों के बीच बराबर है। यदि दोनों आय का योग बहत्तर सौ रुपये में तो बी की आय ज्ञात करें। बी की आय ज्ञात करना है, इसमें बताइए क्या राइट आंसर होगा, क्या राइट आंसर होगा बताइए लोग। देखिए कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें थोड़ा सा लॉन्ग प्रोसेस जाएगा, शॉर्टकट से बनेगा नहीं। ओके, देखिए एक बोल रहा है आपको ए के फॉर्म में निकालना होगा, तो ए का वेतन मान लीजिए एक्स, ए का वेतन एक्स, तो बी का वेतन क्या हो जाएगा, बहत्तर हज़ार दिया है तो बहत्तर हज़ार में से हम एक्स को घटा लेंगे, बी का वेतन निकल गया। अब प्रश्न से चलिए, प्रश्न से चलेंगे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो एक्स का वेतन, ए का वेतन एक्स है, तो हम ए के वेतन के साथ लेकर चलेंगे एक्स गुने, उतारिएगा लोग तो आपको बेहतर समझ में गए, बटा सौ, अस्सी परसेंट बोल रहा है तो इसमें से घटा लेंगे या डायरेक्ट आप बीस भी लिख सकते हैं। ओके, लेकिन अब समझाने के लिए हम पूरा लिख दे रहे हैं। कितना प्राप्त होता है, कितना प्राप्त होता है, यानी पहले आप निकाले हैं बी का बहत्तर हज़ार माइनस एक्स निकाले हैं, ओके, इतना निकाल लिए, बराबर में है ये, ओके, किसके बराबर में, तो फिर यहीं पे गुना लिखिएगा एक बार पचहत्तर परसेंट के साथ, यानी सौ माइनस पचहत्तर, तो पच्चीस बटा आप सौ लिख सकते हैं। अब आगे चलिए, आगे चलेंगे तो आपका मान आएगा, घटाएंगे तो एक्स बटा पाँच बराबर बहत्तर हज़ार माइनस एक्स और बटा कितना हो जाएगा चार। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कीजिए, मान आएगा। एक्स का मान यहाँ निकालेंगे तो कितना आ रहा है देखिए, तो एक्स का मान आपका आ जाएगा चालीस हज़ार रुपया, ओके, चालीस हज़ार रुपया। अब एक्स का वैल्यू उसमें पुट कर देंगे तो आपका बी का भी मान निकल जाएगा, यानी बहत्तर हज़ार में से बहत्तर माइनस बहत्तर हज़ार माइनस एक्स है ना, तो बहत्तर हज़ार माइनस एक्स, यहाँ पर क्या करेंगे एक्स के जगह चालीस हज़ार, चालीस हज़ार रखिए, घटाइए कितना आ रहा है, यानी इसका मान आ जाएगा बत्तीस हज़ार, राइट आंसर। तो ऑप्शन में देखिए आपका बी नंबर में दिया हुआ है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है बाईस परिक्रमण पर उनचास सेंटीमीटर त्रिज्या के पहिया द्वारा तय की गई समान दूरी को तय करने के लिए अंठानवे सेंटीमीटर त्रिज्या वाले पहिए द्वारा कितने परिक्रमण लगाने की आवश्यकता है? कितने? तो आपको पता है, अभी बताया वृत्त ऊपर से लगाएगा तो आपको पता है ना क्या होगा, टू पाई are. Okay, चक्कर लगाएगा किस फॉर्म में, एक्स के फॉर्म में मान लीजिए कि वो चक्कर लगा रहा है, तो आप ऐसे लिख सकते हैं, यानी डायरेक्ट लिख दीजिए बाईस गुने उनचास, चूँकि उनचास सेंटीमीटर दिया है, बाईस परिक्रमण कर रहा है तो आपका इतना आ गया। और चूँकि उसके बाद बोल रहा है क्या अंठानवे सेंटीमीटर त्रिज्या वाला, ओके, तो ना एक्स मान लीजिए आप, ओके, इसके बराबर हम यहाँ लिख देते हैं बाईस गुने उनचास बराबर एक्स गुने अंठानवे। अब सॉल्व कीजिए तो कितना आ रहा है मान, सॉल्व करेंगे लोग तो आपका ग्यारह आ जाएगा। सिंपल है, इसमें कुछ है नहीं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है इसमें ए अकेले किसी कार्य को छः दिनों में, बी और सी चार दिनों में, ए और सी तीन दिनों में करते हैं, तो बी को कार्य पूरा करने में कितना दिन लगेगा, कितना दिन लगेगा? तो दिन आपका लगेगा, मान लीजिए पहले क्या करेंगे आप इसमें, ये तो मैंने बता दिया है इस पर, वो एम डी एच का जो है वो ट्रिक पर बना सकते हैं आप लोग, या एक साथ भी निकाल सकते हैं। ये रिपीटेड है, बहुत बार बना है, बना लीजिए इस, इसे, इसमें कुछ करना है नहीं, ओके। हालांकि हम हिंट दे देते हैं, आंसर दे, आंसर बता दे कि आप लोग डायरेक्ट निकाल लीजिएगा लोग। तो आंसर चलिए हम बता देते हैं, बारह दिन आएगा, कर लीजिएगा लोग। चलिए अगला प्रश्न देखिए।
तीन संख्याओं में से पहली संख्या दूसरी संख्या की दोगुनी और तीसरी संख्या की तीन गुनी है। यदि तीनों संख्या का औसत छः सौ साठ रुपये है तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। सबसे छोटी संख्या ज्ञात करने के लिए मान लीजिए पहली संख्या एक्स, ओके, और दूसरी संख्या एक्स बटा दो, प्रश्न के अकॉर्डिंग लिख रहे हैं, और तीसरी हो जाएगा एक्स बटा तीन। अब प्रश्न से सबको किसके बराबर कर देंगे, ऐसे एक्स प्लस एक्स बटा टू प्लस एक्स बाई थ्री बराबर किसके बराबर होगा, क्योंकि 660 बोल रहा है, किसके गुने, तीन गुने। तो इसको सॉल्व कीजिए, वही आपका आंसर आएगा। सॉल्व करेंगे तो आपका मान आ जाएगा, सबसे छोटी संख्या पूछ रहा है, एक्स का मान आपका आएगा पहले कितना, 360, और छोटी संख्या बोलेगा तो एक्स बाई थ्री कर देंगे, एक्स के जगह 360 को पुट कर दीजिए, तीन तीन एक तीन, तीन दूना छः, एक सौ बीस आ जाएगा, ठीक है ना। तो ये 360 नहीं आएगा, माफ़ कीजिएगा, एक हज़ार अस्सी आएगा यहाँ पर, एक हज़ार अस्सी आएगा, तो एक हज़ार अस्सी में भाग देंगे तो कितना आएगा, तीन छक अठारह, तीन छक अठारह, ओके, यहाँ पर एक हज़ार अस्सी है, अच्छा से लिख देते हैं, एक हज़ार अस्सी है दोस्तों, ओके। जब इसे भाग दीजिएगा तो तीन सौ साठ आ जाएगा, तो एक्स का मान आपका क्या आ जाएगा, तीन सौ साठ। तो आज का सेशन हम लोग यहीं समाप्त करते हैं दोस्तों। उम्मीद करते हैं आप लोग को अच्छा लगा होगा और पढ़ाई करते रहिए, हमारे द्वारा जितना होगा प्रयास उतना आप लोगों तक बेनिफिट पहुंचेगा, बशर्ते कि आप लोगों को भी मेहनत करना होगा दोस्तों। ओके दोस्तों, टेक केयर, बाय बाय, और सभी दोस्तों को गुड नाइट।